बाह दोस्तों, हवे आपने पाठने समझिये। द्रुपदना दर्बार मां अपमान पामी ने द्रोन फर्ता-फर्ता हस्तिनापुर्मा आवी चड़्या। हस्तिनापुर्ना एक कुवा पासे राज कुमारो रमता हता। द्रोने अस्त्रविद्याना प्रभाव थी कुवा मा पड़ेलो दड़ो बहारकाडी आपयो। कुमारे आवात भिश्मपितामहने तथा महराजा दृत्राष्ट्र ने जणावी। एटले ते बन्ने विचार करीने द्रोन ने राज कुमारो ना गुरु तरीके स्थाप्या। आ जमानामा गुरुनी सेवा एव विद्यार्थ जीवनननू एक आवश्यक अंग मनातु। विद्यार्थियों गुरुकुल मा रहे ते दर्म्यान आखाये गुरुकुलना नाना मोटा तमाम कामो उतेज उपाणी लेता अने ए रिते जीवन मा स्वाश्रयेनी अन्मूली तालीम पामता आश्रम मा नवो दाखल थनार विद्यार्थी आश्रमनी गायोने चारवा माटे जंगल मा लई जतो आश्रमना व्रुक्षोने पाणी पातो गुरुना हवी माटे समधी मागी लावतो अने जीवनना आवा तेवा कार्यों मा पलोटाया पछीज रित्सरने विद्या भणवी आम पांडवोने तेमज कवरवोने गुरु द्रोननी सेवानी तालिम मली कुमारोनी परिक्षानो वकत नजीकावतो हतो कुमारोय द्रोनाचार्य पासे थी केवी केवी विद्याओ मिलवी छे ते हस्तिना पुर्णी समगर प्रजा जुए एवो भिश्मनों मनोरा थतो अने तेटला माटे एक आलेशान मंडप उभो करी जनतानी समक्ष कुमारोनी परिक्षा करवानों विचार चालिडवातो दर्म्यान द्रोनाचार्य पोताना संतोष अर्थे शिश्योनी तपास करवानों निश्चय कर्यो एक वकत बधा अस्त्रशाला मां वकत सर हाजर थया एट जले आचार्ये अचानक जाहर कर्यों आजे हुँ तमारी परिक्षा करवानों छु राजकुमारों तैयार थया अने पोताना साधनों लईने बहार मैदान मा आव्या मैदान मा दूर एक ज़ड पर धोला रंगनू एक बनावटी पक्षी गोठव्यो हतो अने लाल रंगना बैर अतनों नी तैनी आखो बनावी हती आचार्ये कुमारों ने जणाव्यों पिला दूर ना ज़ड पर मैजे पक्षी गोठव्यों छे तैनी आखोंने तमारे विंध्वानी छे आचार्य बोल्या, कुमार युधिष्टिर, पहलो तमारो वारो, जुओ, आहूं भोछू, सामे भुरू आकाश पडियो छे, पेलू रहू ज्ञाड, अने तैना पर पक्षी छे तमे आ सर्वने जुओ छो युदिश्टिर उभा थाया धनुष्यबान हात मालिधा अने पक्षीनी सामे नजर करता बोल्या गुरु महराज, हुँ तम ने जोऊ छु, भूरा आकाश ने जोऊ छु, दूर ना जाडने देखुछु अने भास पक्षीने देखुछु पचिवारो आव्यो दुर्यो धन्नो, दुर्यो धनकुमार, जुओ, आहुँ भोचु, सामे भुरू आकाश पड़ियो छे पिलु जाड रहु, अने तैना पर पक्षी छे, तमे आ सर्वने जुओ छो दुर्यो धने हात मा धनुष्यबान लेता जवाबाप्यो गुरुदेव, हुँँ आ बदा भाईयो ने देखुछु, तमने देखुछु, भुरा आकाश ने देखुछु, जाड ने देखुछु, अने तैना पर रहिला पक्षी ना सरीर ने ही देखुछु द्रोने कहु, बैसी जाओ पच्छी भीम सेनु भोथायो, अने आचार्यना प्रश्णना जवाब मा बोल्यो गुरुदी, हुँ तमने सवने देखुछु, आकाश मा मोटा मोटा वादला तरेचे, तैमने देखुछु अने जाड ना कोतरो मा पिलो बिलाडो फरेचे, तैने देखुछु अने जाड पर तमें दोलु दोलु कैं गोठा वियो छे, तैने देखुछु द्रोन निरुत्तर थाया, अने भीमने बैसाडी दिधो, गुरु घणा कुमारोंने कने फरी वल्या, पण कोईना उत्तरती तैमने संतोष न थायो इटले छेवटे अर्जुन तरफ वल्या, बेटा अर्जुन हवे तारो वारो छे, तारा पर मारी सर्व आशा छे, आ सवने मारे पराणे विद्या शिखवी पड़े छे, त्यारे तुतो विद्यानों भुख्यो थैने रोज मने शोध तो आवे छे, उठ तैयार था, जो आ हूं भोछु, सामे भुरू आकाश पड़ियो छे, दूर पेलू जाड छे, अने तैना पर पक्षी छे, तू आ सर्वने जुए छे, द्रोण हजीतो वाक्या पुरू करे छे, त्या आर्जुन बोल्यो, गुरुदेव, हुँ तमने देखतो नथी, आकाश ने देखतो नथी जाड ने देखतो नथी, मात्र एक पक्षी ने देखुशु, बाण छोड़वानी आगने आपो, त्या अर्जुन, अमने कोई ने देखतो नथी, एकला पक्षी ने जु देखे छे, महराज, हवे तो आखा पक्षी ने देखतो नथी, मात्र तैनू माथुज देखुशु, तरह तज अर्जुने जवाब वाल्यो, अने द्रोन कई बोल्यो आ जाय, त्या फरी बोली उठ्यो, महराज, हवेतो आ पक्षिन्नु माथु ये नथी देखतो, मात्रबे राता तारा जगमगेशे, तैनेज देखू छू बेटा एनेज विंद द्रोण ना शब्दो होठ बहार पड़्या न पड़्या त्या तो अर्जुन नुँ बाण सननन करती छिप्यों अने पक्षीनी आँखमा चौट्यों शाबाश बेटा शाबाश तू मारो खरो शिश्य छे तारा पर हुँ प्रसन थाओ छू बेटा आ अस्त्रविद्यामा मारो कोई शिश्य तारा ती चड़िया तो रही थाई एवो मारू मानवु छे द्रोणा चारिये अर्जुन ने बात माली धो अने तेनु माथु सुंग्यों चारे भाईयों अर्जुन ने फरताव विट्णाई वालया अने कवरो वो बधा एक खुडामा एक ठाथाई ने गुपसुप करवाला गया